जाहिन सातियो इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बताऊँगा कि आपका जो एड्मिट कार्ड है वो कब तक आ जाएगा एक्जाम सिटी डेट कब तक आ जाएगा एकदम जेलोन आपको एकदम समझ में आ जाएगा ठीक है एंड आपके बहुत सारी इंफोर्मेशन है आप अब तक पता चल जाएगा दूसरा सवाल है कि अड्मिट कार्ड कब तक आ जाएंगे सर और तीसर सवाल है कि देखिए बस सेवा जो फ्री वाली जो बात हो रही है कि आप जब एकजाम देने के लिए जाएगे तो उस टाइम पर जो है आपको किस चुल्क बशसेवा जो यह लिखा हुआ है इसका मतलब ही है कि जब आप एकजाम देने जाए तो आपको इस पेसली याद राखना है देखेगा एकजाम देने जाएं तो admit card कितना आपको ले के साथ में ले जाना है ठीक है एक्जाम सेंटर पर क्या केंदर पर आपको केंदर पर जो है वो ले करके जाने है तीसरी अगर मैं बात करता हूं तो तीसरी और चोथी दो जो फोटो कॉपी है वो आपको बस वाले को देना है किस वाले को बस वाले को देना है मतलब जब आप अल्मोस्ट होनी चाहिए अच्छा एक आपके घर पर क्या होगा सर्जी से एडमिट कार्ड का देखेगा जब आप डेवी पीएसटी जब आप डेवी पीएसटी के लिए जाते ना तो उस टाइम पर अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो फिर आपके पास में कम से कम ये कु खीचलो सेव कर लो जीमेल पर घर पर रखना क्योंकि ये फॉर्म जो वो डेवी पीएसटी के टाइम पर भी मांग लिया जाता है ये जरूरी होता है कि आपने कौन-कौन से डॉक्मेंट उसमें लगाया था काफी आसानी होती है पोचाने के लिए तो इसलिए एडमिट कार होगा है एक सवाल आपका यह हो गया इसके बाद में अब हाली बात है कि सरा हमारा जो एडमिट कार्ड है वह कं तक आ does आज सब Woo 23 से चालूरी नि आज से चालूरी तो सीधी बात है कि आपका जूरी एडमिट कार्ड खांट ने एडमीट कर्ड किका एड Qام Помसिकी याद रख अपका कहां पर पड़ा हुआ है, क्या तारीक है, तो आपको इस 16 अगस्त को पता चल जाएगा, ップ 23 से आपका पेपर है, और आपको पता हुआ कि 2 दिन पहले इसका एड्मिट काड आता है, एक और बात देखेगा आपको पता है कम से कम 6-7-8 दिन पहले आपको जो वो सेंटर के वारे में पता चल जाता है कौन सा आपका जो city है कहां पर गया है किस तारीको पेपर है कौन सी shift में है यह सब जानकारी आपको 16 अगस्त और यहां पर 21 अगस्त मतलब एक expected है कि ऐसा आपको देखने को मिलेगा अब देखेगा बस सेबा का मैंने आपको बता दिया कि आपके पास में दो जो copy है वो दो copy आपके पास में admit card की होनी चाहिए ताकि वहां पर आप दे सकें तो इसलिए आपके पास में यह सारे चीज़ें होनी चाहिए अब देता हूं देखे exam की तयारी के लिए best आपके लिए यह बुक है अगरवाल exam card की तरफ से यहां पर सीधे सीधे यह बुक आपको दिखाई दे रही होगी और यह बुक काफी अच्छी है अगरवाल exam card special edition है उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए जो reasoning है मानसिक अवरुच्वी तार्ग शक्ति है जो question bank है पूरा का पूरा आपको पता है इसमें 23 अध्याय मिलेंगे 200 से जादा जो आपको प्रश्णों का संग्रें इस पुस्तक के अंदर मिलेगा बारत की पहली किताब जिसमें पुलिस प्रशासनिक कारवाई के पुर्श्मी दे रखे जो के आपके प इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है तो रीजनिंग के लिए अरुन सर की यह वाली जो किताब है वह आप जरूर भाई कर लिजेगा आप अपने एक्जाम के लिए यहां पर आप देखेगा इधर उत्तरप्रदेश कॉंस्टेबल के लिए वही सीधी बात है इसमें बारे सॉल पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे आपको पता है यहां पर सॉल पेपर भी आपको देखने को मिलेंगे तो सॉल पेपर के लिए एक्जाम एक्जाम काइड पब्लिकेशन की आपको पता है अगरवाल की तरफ से यह बैस्ट बुक जो हो यहां पर रखा है एंड इसकी अगर आप गाइड बुक देखना चाहते हैं तो यहाँ पर QR कोड भी दे रखा है इसे आप आसानी से इसका प्लिस ओ जेल बाडरों फायर मेनों घुट सबारों पीए सू इन सभी के लिए यह बुक जो भो बैस्ट है ठीक है तो यह वाला आपको याद रखना कितना क्या याद रखना दस प्लस एक वाला ठीक है यह वाला भूक इन सभी का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स मे दे रखा है यह बारे सॉल पेपर वाला है और यह अरुन सर की रीजनिक है ठीक है यह भी आपका आपको पता हुगा अगरवाल एक्जाम कार्ट की तरफ से पब्लिक की जाती है तो इस सब के वारे में आपको पूरा डिटेल में जानकारी दे दिया है कि आपका एडमिट का अगस्त आप देख लेना साम को आ जाएगा एडमिट कार्ड भी आप 21 अगस्त को देख पाएंगे और बसकी सेबा के लिए पूरा जो आपको जो कौपी है वो सब मैंने आपको बता दिया इन सब को आप इस्पेशली ध्यार रखेगा और हिमत मत हारिएगा ठीक है ज्याद इन हार माद्यम से आप इनको बाए कर सकते हैं तैंक यू